Welcome to our YouTube channel Anokha post. TAJMAHAL Mughal वास्तुकला का सबसे उत्कृष्ट नमूना माना जाता है। मोहब्बत की इस निशानी को SHAH JAHAN ने अपनी बेगम MUMTAZ के लिए बनाया था। दुनिया भर से करोड़ों की संख्या में पर्यटक TAJMAHAL देखने के लिए AGRA आते हैं। हर प्रेमी जोड़े की ख्वाहिश होती है कि वह TAJMAHAL जाकर अपनी प्रेमिका के साथ तस्वीर खिंचवाए। इश्क की इस निशानी को निहारे, संगमरमर की इमारत की खूबसूरती को अपनी स्मृतियों में कैद कर ले। आइए आपको TAJMAHAL के बारे में दस रोचक बातें बताते हैं जो आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। आपको बता दें कि TAJMAHAL के निर्माण में पूरे 22 साल लग गए थे। वहीं बाईस हज़ार से ज़्यादा मजदूरों ने TAJMAHAL के निर्माण में काम किया था। एक हज़ार हाथियों के जरिए TAJMAHAL के निर्माण सामग्री को लाया गया था। TAJMAHAL के निर्माण में उस वक्त तीन दशमलव दो करोड़ रुपए का खर्च आया था। TAJMAHAL के निर्माण के लिए विभिन्न एशियाई देशों से बहुमूल्य पत्थरों को लाया गया था। 28 तरह के रत्नों को श्रीलंका से लेकर चीन और भारत के विभिन्न राज्यों से लाया गया था। संगमरमर के सफ़ेद पत्थर को राजस्थान से, तिब्बत से नीला रत्न, श्रीलंका से पन्ना, पंजाब से जैस्पर और क्रिस्टल को चीन से मंगाया गया था। TAJMAHAL की वास्तुशैली में फारसी, तुर्क, भारतीय और इस्लामी वास्तुकला का मिश्रण है। TAJMAHAL का निर्माण 1632 ईस्वी में शुरू हुआ था और सोलह में गुंबद बनकर तैयार हो गया। अगर आप भी मोहब्बत की सबसे विश्व प्रसिद्ध निशानी को देखना चाहते हैं तो TAJMAHAL जरूर जाएं। आप दिल्ली में रहते हैं तो सिर्फ ताज एक्सप्रेस हाईवे से सिर्फ साढ़े तीन घंटे से AGRA पहुंच सकते हैं। आगे भी ANOKHA POST आपको ऐसी रोचक जानकारियाँ देता रहेगा, तो बने रहें हमारे ANOKHA POST चैनल के साथ।